नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। गाइस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Baroda T20 का फोर्थ मैच जो खेला जाएगा W A R versus C H A के बीच। गाइस ये जो मैच होगा ना, एक एक मैच ऑलरेडी दोनों टीम खेल के आ रहा है। नो डाउट गाइस एक टीम ने विन किया था और एक टीम ने हार के आ रहा है, बट स्टिल मैं मानता हूँ ना सी एच ए बहुत ख़राब टीम नहीं है, पहला पॉइंट। और इस मैच में थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो सकते हो, बट आपको देखना पड़ेगा कौन से प्लेयर क्या है, मतलब राइट हैंडेड बैट्समैन है, लेफ्ट आर्म बैट्समैन है, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, सब कुछ मैं ना वीडियो में इन डेप्थ में analysis करूंगा। उससे पहले डोमेस्टिक टी ट्वेंटी लीग जो हम लोग अच्छे प्लेयर्स को बैक कर सकते हैं, ठीक है, इसके ऊपर बेस करके। और करेंट मैच का रिजल्ट तो मिलेगा ही, इस सीरीज़ का एक मैच का रिजल्ट, पास्ट के रिकॉर्ड, फिर कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइसेस, बहुत की analysis होगा। मेक श्योर करो आप वीडियो अंत तक देखो, पसंद आए तो लाइक कर देना, एंड चैनल में न्यू हो, फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो जरूर से आप लोग ना सब्सक्राइब करते हुए टेलीग्राम ज्वाइन हो जाओ, क्योंकि इस मैच का फाइनल अपडेट आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे दिया जाएगा। शारजा टी ट्वेंटी अगर आप लोग मांगोगे तो उसका भी वीडियो मिलेगा। तो बेसिकली हम लोग डोमेस्टिक मैचेस के videos एंड बड़े मैचेस के फाइनल टीम टेलीग्राम पे प्रोवाइड करते हैं, तो आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से, या फिर कमेंट सेक्शन में जो लिंक पिन किया हुआ रहेगा ब्लू कलर का, उससे भी टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो, या फिर आप सर्च भी कर सकते हो at the rate team F D F Telegram पे जाके, ठीक है। मैं प्रेफर करूँगा कि आप लोग सर्च करके ज्वाइन होने से पहले लिंक से ज्वाइन होने का ट्राई करना, ताकि आप इजीली ज्वाइन हो पाओ। तो आता हूँ मैं इस मैच के analysis में। देखो ग्राउंड सेम रहेगा इसमें ना, फिलहाल मैंने 140 एवरेज को लिख के रखा हूँ, बट ये मेरा मानना है कि शुरू के मैच में ना क्या होता है, पिच ना थोड़ा सा ज़्यादा बॉल रुक के आ रहा है, उसके बाद पिच बेटर होगा और एंडिंग में बहुत ज़्यादा रन बनेगा नहीं, फिर से विकेट स्लो हो जाएगा। फिलहाल आप 140 से नीचे ही बनेगा, और जब भी 130 क्रॉस होता है ना, चेजिंग करना मुश्किल होता है। देखो ये सिर्फ इस मैच का ट्रेंड नहीं, India में जितने भी डोमेस्टिक हो चुका है, बंगाल में हो चुका है डोमेस्टिक, केरला में हुआ है डोमेस्टिक, झारखंड में हुआ है, हर जगह पे सेम बात रहा। यहाँ पे ज़्यादा रन बनते नहीं है, मैक्सिमम बॉलर को आपको लेके चलना है। क्लियर वेदर रहेगा तो फाइनल अपडेट, फ्यूचर अपडेट एक बजे टेलीग्राम पे आ जाएगा, तो आप टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाना। डोमेस्टिक टी ट्वेंटी लीग में क्या हुआ था, इनके मीत ने सबसे ज़्यादा रन बनाया था, लास्ट मैच में भी इन्होंने सबसे ज़्यादा रन बनाया, ठीक है। और गाइस धैर्य पांडे का एवरेज अच्छा था लास्ट मैच में, सबसे ज़्यादा कॉन्फिडेंट लगी मुझे, और गाइस अटैकिंग क्रिकेट खेला, ठीक है। तो ये जो आगे होते आ रहा था ना, वही इस बार भी हुआ है, तो इसीलिए ना दोनों टीम प्लेयर का सिलेक्शन, खास करके धैर्य का सिलेक्शन लेस था, और जिन्होंने ट्राई किया वीडियो देख के उनका रिजल्ट भी शायद बेटर आया होगा। अमित भंडारी चार मैच में अठारह और पी पटीदार ने ना दो मैच में अड़तालीस किया था। देखो सी एच ए का ना कोई भी बैट्समैन चला नहीं था, और इसी कारण से ना आप अगर देखोगे ना सी एच ए ना हार भी गया था बैटिंग करते हुए, तो ध्यान देना इन्होंने फर्स्ट जब बैटिंग किया सी एच ए बैटिंग से रन बना नहीं पाया बहुत ज़्यादा, तो इन्होंने हार भी गया। तो जो होते आ रहा था ना इनका साथ लास्ट सीरीज़ में, इनके प्लेयर्स के साथ, इनके प्लेयर्स के बैटिंग परफॉर्मेंस सेम इस सीरीज़ में भी रहा है। तो इसीलिए मैं प्रेफर करता हूँ कि वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इनके एक भी प्लेयर टॉप रन गेटर में थे ही नहीं, तो मैंने इनका नाम ही नहीं लिखा। तो सोच लो इनका बैटिंग कितना वीक था। और इस बार भी पहला मैच में इन्होंने शायद 96 रन के आसपास में ऑल आउट हो चुका था। डब्ल्यू ए आर से ना हमें बॉलर बैक करना है क्योंकि ओपोनेंट का बैटिंग वीक है। के उमार चार मैच में चार विकेट, सोलंकी चार मैच में तीन था, डी राणे का दो मैच में दो विकेट था। इनका लास्ट सीरीज़ के रिकॉर्ड और टॉप परफॉर्मर थे ये लोग, ठीक है। पी अग्रवाल का चार मैच में दो। सी एच ए से अंश चार मैच में पाँच विकेट निकाले थे, जैनिल भट्टी ने तीन मैच में चार विकेट निकाला था। तो ये कुछ प्लेयर्स हैं, इनको हमें बैक करना है। देखो जैनिल भट्टी को जनता इग्नोर करेगा, बट ये ना लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है। और ओपोनेंट अगर देखोगे ना डब्ल्यू ए आर, इनके पास ना मैक्सिमम राइट हैंडेड बैट्समैन है। तो हमारी टीम पे ना Jainil Bhatti specially ball first सबसे बड़े पंथ प्ले कर सकते हैं इस मैच में। जे चड्डा तीन मैच में तीन विकेट, पी सालुंके का था तीन मैच में चार विकेट, ठीक है। अब आता हूँ मैं डब्ल्यू ए आर की तरफ। इनकी जो बैटिंग लाइनअप है ना, अब अगर ध्यान से देखोगे तो इनके पास ना ऑलमोस्ट सभी ना राइट हैंडेड बैट्समैन है, एक्सेप्ट एक प्लेयर है जो खेला नहीं था। अगर खेलेगा तो ओपन कर सकता है, अदरवाइज इनके पास सभी राइट हैंडेड बैट्समैन है। तो इनको काउंटर करने के लिए ना मुझे लगता है जैनिल भट्टी जैसे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, जिन्होंने लास्ट मैच में अच्छा बॉलिंग किया था, सिलेक्शन ले से क्योंकि विकेट नहीं मिला और जनता को पॉइंट दिख नहीं रहा है, तो इस मैच में ना बहुत बड़ा पंत हो सकता है। तो इसीलिए मैं प्रेफर करता हूँ वीडियो आप लोग जरूर देखना, ठीक है। मीत मंगूकिया फोर्टी एट, अमित भंडारी नौ, ट्वेंटी नाइन धैर्य पांडे, ठीक है। पी पतिदार का एक रन था और एक ओवर था। स्मिथ ठाकर जिनका जनता का सिलेक्शन हाई था लास्ट मैच में, बट मैंने बोला था इग्नोर कर दो एग्जैक्टली। ध्रुव पटेल विकी किया था, तेईस रन बैटिंग नीचे है, ठीक है। सात रन बनाए प्रदीप यादव ने, तीन अठारह पे जीरो। ये ना राइट आर्म ऑफ स्पिन है, देखना इनका भी इंपॉर्टेंस इस मैच में बढ़ जाएगा, ध्यान देते जाना। मानव मेहता का दो विकेट था लेफ्ट आर्म मीडियम, के उमाद चार तेईस पे एक, पी अग्रवाल चार एक उन्नीस नौ एक और वी सोलंकी का ना था चार ओवर में तेईस रन और चार विकेट। गाइस इस टीम से ना प्रमुख डेथ बॉलर ये दो बंदा है, ठीक है, और बैकअप डेथ बॉलर रहा मानव मेहता, ध्यान देना, ठीक है। ओपनिंग बॉलिंग इस टीम से P Yadav, V Solanki, P Agarwal करते हैं। डेथ में वी सोलंकी, के उमद और एम मेहता करते हुए दिख सकता है आपको, ठीक है। अब ये कुछ पास रिकॉर्ड है, इसमें से स्मित ठाकर का अगर रिकॉर्ड देखोगे डिसेंट है, इकतीस का एवरेज है, बट ये अक्सर बैटिंग नीचे भी कर लेता है, तो शायद मैं ना लूँ और ये विकी करते हुए नहीं दिखेगा तो मैं नहीं लूँगा। धैर्य पांडे एक अच्छे प्लेयर है guys, but I don't know why guys क्यों ये ऑलराउंडर सेक्शन में है, बट ना अंडर नाइनटीन में बहुत ही अच्छा रिकॉर्ड है, एट्टी टू का एवरेज है, वन डाउन ओपनिंग करते हैं, अटैकिंग रेट खेले थे और इन्होंने लास्ट सीरीज़ जो हुआ था इस टीम से जो प्लेयर्स लोग खेले थे ना उसमें one of the leading run getter था इस टीम के प्लेयर्स में से, ठीक है, टोटल सीरीज़ में नहीं। मीत मंगू क्या 83 मैच 25 का एवरेज, 2019 रन है, 428 ओवर में ना 93 विकेट्स है, मतलब इनको बॉलिंग आता है। राइट आर्म ऑफ स्पिनर है, लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं किया। बट मैं एक चीज़ ऐड करूँ, ओपोनेंट की जो टीम है ना उनके पास बहुत सारे लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, तो लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन को काउंटर करने के लिए देखो बेसिकली एक टीम लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन इसीलिए इतना रखा है क्योंकि ना इस ग्राउंड में लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को बहुत ज़्यादा हेल्प होगा। बट ये बंदा है ना राइट आर्म ऑफ स्पिनर है ना, काउंटर कर सकता है। और इस मैच है ना बहुत ही अच्छा सेफ कैप्टन मुझे लग रहा है, कैप्टन और वाइस कैप्टन पिक लग रहे हैं मीत मंगूकिया, जो खुद एक राइट हैंडेड बैट्समैन है और ओपोनेंट के पास एक ही सिर्फ लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, तो यहाँ पे ये एक अच्छे पिक हो सकते हैं आपके लिए। Amit Bhandari right handed batsman है, 68 मैच 23 एवरेज में कुछ बॉलिंग भी कर सकते हैं, डिसेंट पिक है, एकदम से मस्ट नहीं है, बट हाँ बैटिंग फर्स्ट करेगा तो अमित भंडारी आपके लिए एक ठीक ठाक पिक होगा। इवन बैटिंग सेकंड, मैं मानता हूँ कि बैटिंग सेकंड में भी ठीक ठाक पिक होंगे क्योंकि शायद आपको शुरू में रन करते हुए दिखेगा अमित भंडारी के बैट से, ठीक है। परीक्षित पटीदार सेकंड इनिंग्स होगा तो इग्नोर करो, फर्स्ट इनिंग्स होगा तो ट्राई कर सकते हो, कुछ हद तक आपको बॉलिंग भी करते हुए दिखेगा और एवरेज भी डिसेंट है, टू डाउन खेलता है। मैं प्रेफर करूँगा बैट फर्स्ट ट्राई करना, बैट सेकंड मत लो। के उमात ओपोनेंट का बैटिंग वीक है, बॉल फर्स्ट करेगा तो हाई चांसेस से डेथ कराएगा। तो गाइस मेरे हिसाब से ना बहुत ही डिसेंट पिक। और अब तक ना इस सीरीज़ में मैंने एक चीज़ नोटिस किया कि सेकंड इनिंग्स में ना राइट आर्म मीडियम लोग विकेट निकाल रहा है, ऐसा नहीं है कि नहीं निकाल रहा है, तो हम लोग ना दोनों कंडीशन में ट्राई कर सकते हैं। देखो लास्ट मैच में एक विकेट मिला था, बट इस मैच में अगर डेथ कराएगा तो दो विकेट आराम से मिल सकता है। परमवीर घिलानी अगर खेलेगा तो शायद मैं ना ही लूँ क्योंकि अंडर नाइनटीन अंडर सिक्सटीन के मैचेस है, ओवर्स डिसेंट कराता है बट विकेट ज़्यादा है नहीं। बट हाँ सबसे बड़ा बात है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है तो मे बी टीम यूज़ करे, बट हाँ ओपोनेंट के पास बहुत सारे लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है तो शायद टीम इनको इग्नोर करे इस मैच में। ध्रुव पटेल 29 मैच में 19 एवरेज पाँच सौ सतहत्तर रन, दो ओवर में एक विकेट है, फिलहाल तो मैं नहीं लूँगा, बट हाँ आपको ना शायद ध्रुव पटेल आपको विकी सेक्शन में मिल जाएगा, तो विकी सेक्शन में ज़्यादा कंपटीशन है नहीं, उठा लो, ठीक है। Pahal Agarwal left lower order batting करते हैं, अनलिमिटेड क्रिकेट का एक्सपीरियंस है, 103 मैच, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बंदा है, ठीक है। 103 मैच में ना 982 रन है और 233 विकेट है। गाइस ये जो ट्रैक है ना, ऐसे ट्रैक में और India में अगर आप डोमेस्टिक खेल रहे हो ना, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है जो आपको चार ओवर देगा ना करके, उसको ना मेरे हिसाब से तो भूल गलती से भी ड्रॉप मत करो, बहुत बहुत बुरा फंस जाओगे आप लोग, तो इनको ड्रॉप मत करना। प्रदीप यादव, और हाँ ओपोनेंट का बैटिंग भी वीक है, ध्यान देना। Pradeep Yadav right arm off spinner है और ओपोनेंट के पास ना बहुत सारे लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, बढ़िया सब पंत है, ऊपर से 57 मैच में 84 विकेट है बंदे का। नो डाउट इनका लास्ट सीजन अच्छा नहीं गया था, बट हम लोग ना इनको ना डिफरेंशियल ट्राई कर सकते हैं एंड बेशक आप ट्राई कर सकते हो। देखो थोड़ा रिस्क लेना है आपको, अगर आपका टीम अलग करना है, खास करके बॉल फर्स्ट करोगे तो ओपोनेंट के एक आधा राइट आर्म मीडियम को ड्रॉप करके ना इनको बैक कर सकते हो। सोलंकी जनता का कैप्टन 39 मैच में 49 विकेट, फर्स्ट मैच में जनता ले ही नहीं रहा था, लास्ट मैच में चार विकेट निकाला तो सबने कैप्टन बनाया, हाई चांसेस से डेथ कराएगा। ओपोनेंट का बैटिंग मुझे सच्ची में थोड़ा वीक लग रहा है, तो हमने ना इनको लेना है अपनी टीम में, ठीक है। राणे और मेहता, इनमें से मेहता अगर देखोगे ना एक डिसेंट रिकॉर्ड होल्डर है, 68 मैच में 88 विकेट है।
मस्ट नहीं है बट हाँ स्ट्रॉन्ग टीम से बिलोंग कर रहा है, फिलहाल जनता बैक कर रहा है, तो आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। सी एच ए पे अगर आप ध्यान दोगे ना, ध्रुव ने ओपन किया था, पंद्रह रन बनाए थे केवल, आयुष राय ने दो बनाया था, सालुंके ना ना दो ओवर कराया था और बीस रन। ये बंदा क्या है ना, right right arm off spinner है। देखो आप यहाँ पे एक ट्रिक आप प्ले कर सकते हो कि राइट आर्म ऑफ स्पिनर है, ये सोच के ना आप में भी ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि ओपोनेंट के पास बहुत ज़्यादा राइट हैंडेड बैट्समैन है। बट एक चीज़ आपको और ध्यान देना पड़ेगा, राइट हैंडेड बैट्समैन ना थोड़ा ज़्यादा एग्रेसिव खेलने का कोशिश करेगा राइट आर्म ऑफ स्पिनर को, ठीक है। और अगर ये off spinner after power play introduce हुआ और लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑफ रहा तो बैट्समैन में भी क्लियर ना कर पाए, जो मुझे लग रहा है पर्सनली क्लियर नहीं कर पाएगा अगर एक्स्ट्रा चार्ज करने का कोशिश करेगा। अगर बैकफुट में कट खेलेगा तो ठीक है, बट अगर निकल के क्लियर करने का कोशिश करेगा लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑफ को गाइस डाउन द ग्राउंड, तो मुझे नहीं लगता कर पाएगा और कैचेस आउट होंगे। जैसे कि फर्स्ट मैच में भी मैंने देखा बहुत सारे कैच आउट होते हुए, ठीक है। अभिजीत कुमार दो था, गुंचुला गाइस इनका ना बैटिंग मुझे सच्ची में वीक लग रहा है, तो ये टीम अगर बैटिंग फर्स्ट करेगा ना तो मुझे लगता है फिर से सौ के करीब ही रन बना पाएगा। तो शायद मैं इनके टीम के अगेंस्ट में, और आप बोल सकते हो वन साइडेड टीम बना दूंगा डब्ल्यू ए आर के तरफ। बट अगर टीम बॉलिंग फर्स्ट किया ना तो इनसे देखो बॉलिंग ख़राब नहीं है, यश सिंह है बहुत बढ़िया बॉलर है। गोदादरा फर्स्ट मैच में एक विकेट निकाला, बट मैं बैक कर रहा हूँ गाइस इनको, ये बहुत ही बढ़िया बॉलर है। जैनिल भट्टी इस मैच में सबसे बड़े पंत है क्योंकि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है और ओपोनेंट के पास सभी राइट हैंडेड बैट्समैन है, तो बॉल फर्स्ट करेगा तो एकदम से मस्ट हो जाते हैं ये तीनों बॉलर। फिर आप जे चार्ट को ले सकते हो जो आपको डेथ में करते हुए दिख सकता है, और मुझे लगता है कि यश सिंह और पी गोदादरा आपको डेथ करते हुए दिखेगा, तो शायद मैं चार्ट को ना लूँ। बट फर्स्ट मैच में मैंने देखा था ये अच्छा कटर यूज़ कर रहा था, इवन लेग कटर जो होता है ना बहुत टफ बॉलिंग होता है वो भी डाल रहा था। दीवान को भी ट्राई कर सकते हो, तो ये इनका जो बॉलिंग अटैक है बहुत अच्छा है, बट हाँ इनका बैटिंग अटैक भी उतना ही गाइस वीक है। तो बैट फर्स्ट करेगा तो इनके इनसे जो राइट आर्म मीडियम है ना उनको शायद मैं इग्नोर कर लूँ, बट हाँ बॉल फर्स्ट करेगा तो मैं इनको भी लेना ही पड़ेगा आपको। ओपनिंग बॉलिंग पी सालुंके, यश सिंह, पी गोदादरा, डेथ में यश सिंह, पी गोदादरा और जे चट आपको बैकअप करते हुए दिखेगा, अगर कोई पिटाई हुआ तो बॉलिंग डाल देगा। आयुष राय अगर ओपनिंग से देखोगे तो ज़्यादा फर्स्ट मैच में कुछ किया नहीं था, अटैकिंग क्रिकेट खेलना किया था। पहला बॉल शायद ये दूसरे ओवर में इनिंग्स का निकल के मारने का कोशिश किया था, आ, कुछ एक नाम भी भूल गया मैं उस बंदे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर को, तो आउट हो गया था, ठीक है। अभिजीत कुमार हो गया और थर्टी सिक्स मैच में ट्वेंटी सेवन एवरेज में आठ सौ चालीस रन है, डिसेंट पीक है, एकदम से मस्त नहीं है। ध्रुव पटेल डिसेंट एवरेज है इनका, ठीक है। बहुत सारे अंडर नाइनटीन क्रिकेट खेला है, बट मैंने जितना खेला इनका देखा था, ये एक निकल के guys down the ground straight shot खेला था guys, along the cover shot खेला था, तो अच्छा शॉट था वो, अलोंग द ग्राउंड खेला था सॉरी, तो वो अच्छा शॉट था। तो मुझे लगा कि इनके हाथ में गेम है तो हमें इनको लेके चलना है, क्योंकि ऐसे भी तीन बैट्समैन तो लेना ही है, तो हम इनको बैक कर सकते हैं, ठीक है। एटलीस्ट आपको बीस बाईस पॉइंट तो दे ही देगा। राजवीर यादव को छोड़ दो, रिवाज धवन ऊपर से ना ये लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, तो ओपोनेंट के पास जो राइट हैंडेड लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है ना, उनको काउंटर कर सकता है। बट एक चीज़ आप ध्यान देना, इनके पास ना टॉप ऑर्डर में देखो ध्रुव पटेल हो गया, राजवीर मिडिल ऑर्डर में खेलते हुए दिखेगा। फिर गाइस इनसे ना अगर देखो टॉप ऑर्डर में कौन खेलेगा, पी सालुंके, ये भी है लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन। तो इनके पास ना बहुत सारे लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है जो ना आपको टॉप में खेलते हुए दिखेगा, लाइक ध्रुव पटेल हो गया, पी सालुंके हो गया, दोनों आपको क्या करते हुए दिखेगा, टॉप में खेलते हुए दिखेगा, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है। तो ओपोनेंट के पास जो राइट आर्म ऑफ स्पिनर है ना, वो एक यूज़फुल गाइस हो सकता है आपको। इवन मिडल ऑर्डर में भी एक दो लास्ट मैच के हिसाब से अगर देखोगे ना, दो left arm left handed batsman है, तीसरा ये वाला है, तो इनके पास तीन जेन्युइन लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है जो खेलते हुए दिखेगा। तो ये और इवन यशवर्धन सिंह जो मिडल ऑर्डर में, तो तीन चार है लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन। तो जो ओपोनेंट के राइट आर्म ऑफ स्पिनर है ना, उनको आप अपनी टीम में बैक कर सकते हो। ये एकदम से नॉर्मल क्रिकेटिंग लॉजिक लगाया मैंने। यथार्थ गुंचला जो भी नाम है, पचपन मैच में इकतीस के एवरेज से रन बनाया, लॉट्स ऑफ अनलिमिटेड क्रिकेट है, मिडल ऑर्डर खेलता है, चेजिंग करेगा इग्नोर करो, बैट फर्स्ट करेगा तो ट्राई करना। सालुंके को आप ट्राई कर सकते हो बेशक से, दो ओवर तो मुझे लगता है कि डाल ही देगा, राइट आर्म ऑफ स्पिनर है, बट ना आपके पास अगर पोजीशन नहीं हो रहा है और दूसरे प्लेयर्स चाहिए तो रोटेशन कर सकते हैं। ये सोचते हुए कि ये देखो ओपोनेंट के पास ज़्यादातर राइट हैंडेड बैट्समैन है, बट ये बात एकदम से अब ध्यान देना कि डोमेस्टिक क्रिकेट में स्पिनर्स बहुत ज़्यादा विकेट निकालते हैं इंडिया में, इवन वो राइट आर्म ऑफ स्पिनर हो, बट हाँ लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को ड्रॉप नहीं करना है, बट हाँ राइट आर्म ऑफ स्पिनर को एकदम से इग्नोर मत कर बैठना, ठीक है। जे चावडा अब चाहो तो ट्राई कर सकते हो, अगर खेलता है तो ट्राई कर लेना जीएल में। जैनिल भट्टी आपकी टीम में जरूर से होना चाहिए, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, क्या है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, एक सौ इकहत्तर विकेट है बंदे का एटी नाइन मैच में, बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। मेरा मानना है कि ना आप इनको बैक करो इस मैच में, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, स्पेशली बॉल फर्स्ट करेगा तो बेशक से बैक करो, बार बार बता रहा हूँ, बॉल फर्स्ट करेगा तो ज़्यादा better. Godadara right arm medium, sixty nine match में एक सौ छियालीस विकेट है, हाई चांसेस की डेथ कराएगा, ठीक है। ये डोमेस्टिक में भी बहुत ही अच्छा खेला है और डेथ करा रहा था, एक्सपीरियंस प्लेयर है और कुछ ना कुछ कर ही लेगा अगर डेथ कराएगा तो। चड्ढा चौवन मैच में ना थोड़े से विकेट कम है, छियासठ विकेट है, तो बॉल फर्स्ट करेगा तो लेना ठीक है, बॉल सेकंड करेगा तो शायद मैं अपनी टीम में ना रखूँ। यशवर्धन को आपको रखना पड़ेगा क्योंकि मिडल ऑर्डर बैट्समैन है, अनलिमिटेड बहुत एक्सपीरियंस है, सिक्सटी थ्री मैच में एक सौ बीस विकेट है, लेफ्ट आर्म मीडियम है, बॉल फर्स्ट करेगा तो मे बी रोटेशन आपकी टीम में एकदम से मस्ट होना चाहिए, हाई चांसेस है कि डेथ कराएगा, बट हाँ बॉल सेकंड करेगा तो मे बी रोटेशन करके यूज़ कर सकता हूँ। अंश पटेल फिलहाल मैं नहीं लूँगा क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी इतने सारे प्लेयर हैं। कैप्टन चॉइसेस बट हाँ आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है, डिफेंशियल, क्योंकि लेफ्ट आर्म चाइना मैन है। कैप्टन चॉइस और हाँ बहुत अच्छा रिकॉर्ड है इस अंश का, ठीक है। बट यशवर्धन का इस बॉल फर्स्ट करेगा तो मस्ट होना चाहिए, बॉल सेकंड करेगा तो आप सिक्सटी परसेंट टीम में ट्राई करना, sixty to seventy. Captain choices में सोलंकी ना पब्लिक पिक है, बट मैं ना तभी बनाऊंगा अगर बॉल फर्स्ट हुआ तो, अदरवाइज नहीं। ये वाई सिंह बॉल फर्स्ट हुआ तो बनाऊंगा, अदरवाइज मैं नहीं बनाऊंगा। गोदादरा इस मैच में सबसे बड़ा पंत होने वाला है क्योंकि ये बैटिंग भी कर सकते हैं, बट हाँ बैटिंग किया नहीं था लास्ट मैच में। मीट मंगूगिया एक बहुत अच्छा चॉइस है, मस्ट ट्राई है, अगर गाइस इस टीम का बॉलिंग फर्स्ट हुआ ना तो वी, वी सोलंकी को कैप्टन आप बना के चलो, ज़्यादा मतलब थोड़ा सा बच जाओगे। बट अगर इस टीम का बॉलिंग फर्स्ट नहीं हो गया, बॉलिंग सेकंड हो गया, तो मीत मंगू क्या जो बैटिंग फर्स्ट करेगा मैं भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि मुझे लगता है कि दो ओवर शायद ये डाल जाए कल, क्योंकि ज़्यादातर राइट हैंडेड और राइट आर्म ऑफ स्पिनर है। और अगर बहुत ज़्यादा जेल में रिस्क लेना है तो पी यादव, जे भट्टी, सिर्फ जेल में, स्मॉल लीग में और मिनी जेल में नहीं है, ठीक है। ये रहा मेरा टीम जहाँ पे मैंने कैप्टन वी सोलंकी, जनता का चॉइस वी सी बनाया वाई सिंह, बॉल फर्स्ट करेगा जो वी कैप्टन बनेगा, दूसरा को मैं शायद वी सी बना लूँ या तो नहीं बनाऊँ। मीत मंगू क्या हो गया, डी एन पटेल हो गया, वाई गुंचला हो गया, के उमात हो गया, जे भट्टी हो गया हमारे पास, P Agarwal, P Godadara, J Chhat. J Chhat second innings करेगा बॉलिंग, मैं हटा दूंगा। और मैं किसको लूँगा, P Yadav, right arm off spinner, क्योंकि इनके पास बहुत ज़्यादा क्या है, इनके पास सॉरी तो राइट आर्म ऑफ स्पिनर लूँगा, क्योंकि ना इनके कहाँ गया यार कोई एक टीम जो भी है, पी यादव का ऑपोजिट जो टीम है ना, ये वाला टीम देखो, इसके पास right arm right handed batsman कितने हैं, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन एक दो गाइस। और फिर मैंने एक बार गिनाया था आपको तीन तीन जेन्युइन लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है जो आपको टॉप फोर में खेलते हुए दिखेगा, टॉप फोर फाइव में खेलते हुए दिखेगा। तो मुझे लगता है कि दो विकेट निकाल सकता है एक राइट आर्म ऑफ स्पिनर और राइट हैंडेड बैट्समैन का भी निकाल सकता है, तो लॉजिकल है। तो ये कुछ चेंजेस हो सकता है। बाकी guys final update, future update वगैरह टेलीग्राम पे आ जाएगा, तो टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you guys, bye.